दिखाओ कैसे चुते हैं और देवर मुछ कोता ऐसे बीभी हो ऐसी तो अपने आप ताकल आती है ना बाई किस तरह से जरनी के मारे में अगर कुछ बाताना चाहूं कि यार मेरा सिर्फ एक इंटेंट था कि पहले तो सबसे एज़र प्यार से किया जाए क्योंकि हर कोई बहुत ज्यादा करता है तो जो मैंने शुरुआत में बोला भी बट क्योंकि वह एक option है जो आपके पास कुछ नह बचता है तो यह आप एक साइस करते हैं बट हर किसी से में यह क्या था बट वहां कि एनरजी ऐसे रहती है जब क्लोस रहते हैं और सब दूसरा सिर्फ चीक के लड़ाई करके बात करता है और अपनी हद को पार करता है तो फिर कही बार ऐसा होना पड़ता है बट उन सब ची करके स्माइल करते हुए गया था और वैसे ही बाहर आया हूं यही एक नियत में था और इसलिए बाहर आया हूं तो आप सब का प्यार इतना मिल रहा है आप सब इतने ऐसे हाथ खोल के मुझे गले लगा रहे हैं और खुशिया दे रहे हैं उन सब को मैं हाथ जोड़के एम् आप में से कोई भी इसका जवाब जानता है आपको खुद को जवाब मालू हुआ रहा है फिर भी मुझसे बूल रहे हैं कि अपको यह नहीं लगा कि अपने मिताया उसकर में लोगों कोपरिग नहीं आगर कुछ थोड़ा सा कॉपरिग रहे हैं और यह उड़को अपको अपको अजा रहे हैं और वो गेम के और फॉमैट ही यहाँ अशा है कि वो बिल्कुल उन्प्रोडिक्टबल है आपको मालू कि आपकी दिमाग जहन में रात में जो है वो यह है जो मुझे लगा कि सच्छाइ से समझ से खेला और कॉल जो सही लगे उसको सही काऊ जो गलत लगे उसको गलत काऊ और ठोक कर इजट से प्यार से कहो और वही मैंने किया इस विए नाम दिया है बताई किया नाम दिया है अगर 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 बहुत ही एक यह ना गेम है तो भी ऑनिस्ट अम शायद बाहर इसको परसनली ले ले लेते हैं बढ़ हम घर में रहे कर भी एक दूसरे को बहुत सारी ऐसी बाते बोली जाती है कि अगर वह लिमिट क्रॉस न साथ देखो आप नॉमिनिट कर रहे हैं इसूद हो रहे हैं परिशानिया हो रही है मन मोटाव हो रहे हैं लडाइयां भी हो रही है बड़ उसके बाद फिर बैट के साथ में खाना खाते थे सारे थरी-बस की में बात करूछ जब पार्टी भी जिए जब शालीर और टीना फ बहुत कन्फूजन है मेरे उक पास मैंने भी बहुत कोशिश कि उनका वह इजद प्यार बनी रहे और बीच में जो कन्फूजन रही और आने के बाद अगर वह दिखा मुझे के साथ में हुए तो वह क्या होगा वह मुझे नहीं पाता है बड़ मुझे लगता है कि दोनों बह बड़ी भी थी कि उन्होंने एक डेट रखी है फिनाले के बाद जब वह मिलेंगे बाहर और फिर से शुरुबात करेंगे और देखेंगे कि कैसा होता है तो मैं भी वह देखना चाहता हूं कि फिर वह कैसे अन्मील होता और कैसा रिष्टा बनता है वह का नंन उसकी आवास स्टी कमसाइग हो थे वैट बहूं करें मुझे मज़ाय जाता है किया मज़ेदार आवाँ फुलपावर बंदा है और फुल में चाहज़ रहता है जैसे में रहा हूं लिव Sum ii कि ऑप देखते रहिए कुए satan-acidaga li यार बहुत ही शर्मनाक है किसी के लिए कहना और आप बाहर किसी को ऐसे कह देते हैं तो फिर तब भी उस बात को नहीं ले पाता है और अगर ले भी हो तो उसके पास option होती है कि वह छोड़कर चला जाए इस बात को और आगे बढ़ जाए बर जब आप एक isolation में घर के अंदर बंद रहते हैं और आपने जिसके साथ कोशिश कियो कि यह सोचा हो कि यार उनके अंदर थोड़ी इंसानियत और सचाई है डिस्पाइट कि वह सबसे लड़ते रहते हैं या argument करती रहती है तो मैंने वह एक छोटे से मुमेंट में उनके साथ यह सचाई शेर कर ली थी कि हमा करती सोच रखती है और इस बात पर मैं ऐसे इंसान के साथ एक भी मिनट नहीं पिताना चाहता हूं तो जबकि उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि नहीं मैं विश्करूंगी तो मुझे लगा कि यार आप इतना जादा गंदा कहती है अगर आप उसके बाद किसी को सौरी भ कि आपके सौरी का कुछ माइन ही नहीं रहते हैं तो यह है कि अधिकर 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 नए साल की चुरूआत होने वाली है और अल्ट में बड़ी घटना हुए तुनिशा चलमाच जी जी काफी घटका लगा फुरेंडेस से को आप उसके बारे में क्या कहना करों देखिए मैं जैसे ही मेरा एविक्षन हुआ था और मैं यूस्ट वह रहा था चीजों के और इंसानों के और आप तो वह पहला इंटव्यू थी जो मैंने देखिए टीवी पर और बहुत ही शौकिंग था मुझे लगता था कि वह दिखने में बहुत ही प्यारी सी लड़की थी और अ यार यार शौक के साथ नहीं बुरा लगता है कि यार आपको क्या कहीं मतलब आप समझ भी आता कि यार आप क्या कह सकते हैं किसी के लिए ऐसे बद सिब यह कहना चाहूंगा कि अरकिसी को यूथ को की प्लीज एक ही जिंदगी उतार चड़ाव जिंदगी में चलते रहते है बहुतों की जिन्दगी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं और जो इससे भी बहुत बड़ी-बड़ी होती है थोड़ा नजरिया बड़ा रखिए और हिम्मत रखिए अपनी प्रॉब्लम्स से डील करने की और अपने माबाप और अपनी फैमिली के साथ एक जूट हो कर है क्योंकि जब आप वो रहेंगे जो जो पेड़ अपनी नीव के साथ हमेशा स्टॉंग रहता है वो नहीं गिरता है तो प्लीज भरोसा कीजिए अगर आपको लगता है कि आपके माबाप नहीं समझ रहे हैं आपको या उनको आप नहीं समझाना चाह रहे हैं या किसी भी उनको दुख होगा या वो भी at the end of it वो माबाप है और अपने दोस्तों को पकड़िए जिनके ओपर आपको विश्वास है बड़ वो पकड़ के रखिये रिष्टों को और आप कोई भी परिशानियों उससे बाहर निकल सकते हैं और प्लीज हाथ जोड़के आप सबसे रिक हम ढूंडते हैं तरीके और रीजन्स के उनको वो आउटलूप दे पाए जिन्दगी की तरफ और आप भी दीजिए और हिम्मत मत आरिये प्लीज ठेक केर गॉडब्लेस ओल अपीड़ियों